रेस्लिंग की दुनिया में दाव अजवाने के बाद विनेश राज्जिती की दुनिया में कदम रख रही है और पहलवानों के अखाडे में बड़े बड़े लोगों को पटकनी देने के बाद क्या राज्जिती अखाडे में अपने विरोधियों को पटक दे पाएंगी या एक रिपॉर्ट देखिए। लेकिन किस्मत इतनी फूटी हुई थी कि फाइनल में डिस्कॉलिफाई हो गई फिर ओलंपिक को लेकर पूरे देश में गुस्ता फूट पड़ा। के वाद विनेश वोगाट की दौलत को लेकर काफी चर्चा हो रही है। तो हम भी आपको बतायाना चाहते हैं कि आखिर कितनी दौलत की मालकीन है विनेश वोगाट। विनेश वोगाट के चुनावी हलफ नामे में जो संपत्ती और आमदनी का ब्योरा दिया गया है। उसके मताबिक जोयलरी, निवेस, कैश और बैंक, जमा को मिलाकर कुल एक करोड़ दस लाक रुपे हैं। करीब दो करोड रुपे की अचल संपत्ती है। तो आप समझ सकते हैं कि पहलबान विनेश के पास कितनी दौलत है। विनेश के हलफ नामे के दूसरे पन्ने में जो लिखा है उसके मताबिक विनेश वोगाट ने शेयर मार्केट में भी निवेश किया हुआ है। विनेश और उनके पती ने शेयर मार्केट में छे कमपनियों पर करीब उननिस लाक रुपे निवेश किया है। इसके अलावा विनेश वोगाट ने एक लाक पचास हजार का प्रीमियम इंशॉरेंस भी ले रखा है। पहलवान विनेश ने ये सारी शानकारी अपने चुनावी हलब नावे में दाखिल की है। पहलवान को गहनों का शौक नहीं है इसलिए उनके पास पुल 35 ग्राम सोना हैं जिसका बाजार में मुले करीब 2,24,000 रुपे हैं जबकि चांदी 50 ग्राम हैं जिसके कीमत 4,4,000 रुपे के करीब है। विनेश वोगाट के पास गाड़ी के अलावा जमीन भी हैं। और जितनी उनके पास संपत्ती है उस पर आपका क्या है कहना कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। झाल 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 झाल